हेलो प्यारे बच्चों, आज मैं आपको स्थानीय मान निकालना सिखाऊँगा कि संख्या में किसी भी अंक का स्थानीय मान किस तरीके से निकालते हैं, ठीक है, और ये स्थानीय मान होता क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले चलो आते हैं, देखते हैं। तो सबसे पहले हमें इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, इन चीज़ों का पता होना चाहिए, ठीक है। तो पहले नंबर पर आता इकाई, क्या इकाई, फिर दहाई, इकाई होता एक, दहाई दस, ठीक है। जब भी एक से दस संख्या हो जाती है, नौ के बाद जब दस आती है, दस को हम एक दहाई बना लेते हैं, ठीक है। फिर आता है सैकड़ा, सैकड़े में सौ का, ठीक है, तो सैकड़ा क्या होता है सौ। फिर आता है हजार, एक जीरो एक्स्ट्रा बढ़ा देंगे, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो आएँगे तो एक हजार में कितनी जीरो होती है तीन। फिर आएगा दस हजार, दस हजार, चार जीरो आ जाएँगे इसमें, ठीक है। दस हजार के बाद लाख, तो एक लाख में कितनी जीरो आती हैं पाँच जीरो, ठीक है। फिर दस लाख, दस लाख में एक जीरो बढ़ा दो पाँच इसमें, ठीक है। तो एक लाख में पाँच जीरो आती है, दो दो चार एक पाँच, ठीक है। तो एक जीरो बढ़ा देंगे दस लाख हो जाएगा। दस लाख के बाद क्या आएगा करोड़, ठीक है। करोड़ में इसमें छः आई थी ना दस लाख में, तो एक जीरो फिर एक्स्ट्रा कर दो, एक दो तीन, ठीक है, सात जीरो आ जाएँगे, ओके। ऐसे करोड़ के बाद दस करोड़, फिर अरब, दस अरब, ठीक है, इस तरीके से चलेगा, ठीक है। अब हमें कर, क्या करना, स्थानीय मान निकालते हैं। कोई संख्या ले लेते हैं, हमने ये संख्या ले ली, ये संख्या ले ली, ठीक है। तो लिख लीजिए इस पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार, ठीक है। तो देखिए पाँच किस स्थान पर है, यानी स्थानीय मान का मतलब है कि जो हमारे पास अंक हैं एक से लेकर नौ तक, ठीक है, उनमें कौन सा अंक किस स्थान पर है, किस पोजीशन पे, ठीक है। तो देखो पाँच, हम पाँच देखो किस पोजीशन पे, पाँच इकाई के पोजीशन पे है, ठीक है, इकाई के स्थान पर है। तो इकाई का मतलब क्या होता है एक, ठीक है। तो क्या करेंगे इसमें पाँच गुणा एक, तो पाँच एकम पाँच, ठीक है। अब आते हैं अगले अंक पर, कितना है एक, वन लिख देंगे, ठीक है, एक को गुणा। अब एक देखो किस पोजीशन पर, दहाई पर, ठीक है, किस पोजीशन पे है, दहाई पर। दहाई देखनी है तो अब यहाँ देखिए दहाई का मतलब क्या होता है, दस होता है ना, तो दहाई की पोजीशन पर, तो इसका मतलब हम इसे दस से मल्टीप्लाई करेंगे और दस एकम दस हो जाएगा ये, ठीक है। अब नेक्स्ट अंक पर आते हैं, कितना है ये अंक? दो। इसकी पोजीशन देखेंगे अब, ठीक है। तो इसकी पोजीशन देखिए किस पर, सैकड़ा। सैकड़ा का मतलब क्या होता है? सौ होता है, ओके। तो सौ में देखो, सौ में दो जीरो लगती हैं, तो इसमें सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब दो एकम दो, जितने जीरो हैं उन्हें जो का त्यों लिख दो, ठीक है। जीरो को छोड़कर मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक, गुणा तो जीरो को छोड़ो, दो एकम दो और इस जीरो को बाद में लिख दो, ठीक है। अब अगले अंक को ले लेते हैं तीन। अब देखिए तीन किस पोजीशन पर है, तीन का स्थान क्या है? हजार, ठीक है। तो क्या हो गया, तीन में एक हजार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो गया? तीन हजार, ठीक है। तो इसका मतलब इस तीन का जो स्थानीय मान क्या है? तीन हजार, ठीक है। हर अंक का एक से लेकर नौ तक जो अंक होते हैं सबका स्थानीय मान बदलता रहता है संख्या में उनकी स्थान के हिसाब से। अगला ले लेते हैं फोर। फोर में देखिए कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर आ रहा दस हजार वाले स्थान पर। दस हजार में देखिए कितनी जीरो आई हैं, चार जीरो हैं, तो इसमें वन के आगे फोर जीरो लगाएंगे, ठीक है, और मल्टीप्लाई कर देंगे, चार एकम चार, चार और जीरो को लिख दो, एक दो तीन चार, जीरो यूं ही लिख देते हैं, बस अंक के अंक में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इस प्रकार देखो तो ये पाँच है तो पाँच का स्थानीय मान कितना होगा? पाँच। एक, देखो वैसा एक को तो हम एक कहते हैं, लेकिन यहाँ पे इसका पता वैल्यू कितनी है? दस, यानी यह दस के बराबर है। इस दो को देखो, ये दो कितने के बराबर, दो की वैल्यू क्या? दो सौ। अब ये दो दो नहीं रहा, दो सौ हो गया। ऐसे ये तीन है, तीन की वैल्यू देखते हैं इसमें स्थानीय मान तीन हजार, ठीक है, हजार के स्थान पर तीन हजार हो जाएगा। देखो कहाँ तीन था और कहाँ तीन हजार हो गया। अब ऐसे ही चार है, दस हजार, तो चार में दस से करेंगे तो कितना आ जाएगा? चालीस हजार, ठीक है। इसलिए पोजीशन के हिसाब से यानी स्थान के हिसाब से इनकी जो वैल्यू है, ठीक है, जो इनका मान है वो बढ़ या घट जाता है, ठीक है, घट अंकों का घट, ठीक है। तो जिस स्थान पर होगा उसी के स्थान से इसका मान, ठीक है, डिसाइड होता। तो ये समझ में आया, ठीक है। अब आता है दूसरा अंकित मान। क्या? अंकित मान, इसे कहते हैं face value. Face value, face value कभी नहीं बदलती किसी भी अंक की, ठीक है। जो अंक जो जितना होगा उसकी place value वही होगी, उसे कहीं भी उठा के रख दो, ठीक है, किसी भी स्थान पर रख दो तो उसकी place value वही रहेगी। अब जैसे इस पाँच की बात करें, इसकी जो स्थानीय मान भी पाँच और अंकित मान भी पाँच ही होगा, क्योंकि पाँच का तो पाँच ही होगा। एक की बात करते हैं, एक का अंकित मान कितना होगा? एक ही रहेगा ना, एक का अंकित मान तो एक ही रहेगा, ठीक है। लेकिन स्थानीय मान देखो दस है, तो अंकित मान तो चेंज नहीं होता ना, बदलता नहीं। दो, दो का स्थानीय मान कितना? दो सौ। और दो का अंकित मान पूछूँ तो दो ही आएगा इसका अंकित मान, क्योंकि अंकित मान कभी नहीं बदलता। ऐसी किसी भी संख्या का लेंगे तो जो संख्या है उसका अंकित मान वही होगा। चार का चार, तीन का तीन, पाँच का पाँच, छः का छः, सात का सात, इस तरीके से, ठीक है। तो एक एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, ठीक है। जैसे चार तीन दो जीरो एक पाँच, इसमें तीन का स्थानीय मान निकालना हमें, तीन का स्थानीय मान और अंकित मान, अंकित मान, ठीक है। बताइए स्थानीय मान कितना होगा तीन का? इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो किस पोजीशन पे है ये? दस हजार पे। देखो दस हजार कहाँ ये रहा, तीन में दस हजार से मल्टीप्लाई कर दो, दस हजार, तो कितना आगे तीन के आगे चार जीरो लगा देंगे, ठीक है। तो कितना होगा? तीन दशमलव तीस हजार। तो स्थानीय मान हो गया इसका तीस हजार, ठीक है। और अंकित मान कितना हो गया? तीन, ठीक है। इस तरीके से हम कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं इसकी शॉर्ट ट्रिक पे, बिना मल्टीप्लाई कैसे बिना मल्टीप्लाई करे कैसे निकालेंगे, तो इसे ही ले लेते हैं। चलो इसको संख्या ले, चार दो आठ नौ, ठीक है, ये ले ली हम। इस, इनका हमें स्थानीय मान निकालना, देखो कितनी आसानी से। नौ, इसके आगे कोई अंक है नहीं, तो नौ का नौ ही लिख देंगे, ठीक है। आठ, पहले संख्या लिख लो तुम इनको, ठीक है। दो चार सात, इस तरीके से संख्या लिख लो। अब इनके आगे जीरो लगानी है, और जीरो लगाने का तरीका देख लीजिए किस तरीके से लगाते हैं। नौ का नौ, नौ के आगे कोई अंक नहीं है तो कोई जीरो नहीं लगाएंगे। आठ देखिए, आठ के आगे कितने अंक हैं? एक ही तो अंक है, तो एक जीरो लगा देंगे आठ के आगे। दो पे आ जाइए, अब दो के आगे कितने अंक हैं? दो अंक हैं, तो दो जीरो लगाएंगे। यानी किसी भी अंक के आगे जितने अंक होते हैं उतने ही जीरो लगा देते हैं। चार पे आइए, चार के आगे देख कितने अंक हैं? तीन, तो तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है। सात के आगे देखिए कितने अंक हैं? दो दो चार, तो चार जीरो लगा देंगे। ऐसे ही हमने जब ये अंकित मान निकालता तीन का यहाँ पे, तो हमें गुणा करने की जरूरत नहीं थी, डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तीन लो, ठीक है, एक दो तीन चार, चार जीरो लगा दो उसके आगे, हो गया। अंकित मान कभी बदलता नहीं, ठीक है, अंकित मान सेम रहता। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हुई, ठीक है।